हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आशीष मोटो में। आज हम बात करने वाले हैं Mahindra XUV300 के बारे में। अपने सेगमेंट की five star safety rated sub compact SUV car है। सीधे कॉम्पिटिशन देती है टाटा नेक्सॉन, हुंडई वेन्यू, किया सोनेट जैसी गाड़ियों को। और अभी आपके सामने इसका अपडेटेड W4 variant खड़ा हुआ है। अपडेट क्या हुआ है कि यहाँ पे आपको अब sunroof भी दी जाएगी W4 variant के अंदर। इसमें एक वेरिएंट भी बढ़ चुका है, पहले आपको W4 से मिलता था, अब मिलेगा W2, W4, W6, W8 और W8 option. Starting price की बात की जाए तो सात लाख निन्यानवे हज़ार एक्स शोरूम से इसका बेस वेरिएंट स्टार्ट होता है और टॉप जाता है चौदह लाख छिहत्तर हज़ार एक्स शोरूम तक। तो आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे, इसके एक्सटीरियर से लेकर इंटीरियर तक, इंजन, फीचर्स, देन प्राइस के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इसके कलर ऑप्शन की। तो अभी आप देख रहे हैं इसके व्हाइट कलर को, इसके अलावा aqua marine, red rage, Napoli black, desert silver, blazing bronze, ये आपको डिफरेंट कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। बाकी आप इसको डुअल टोन कलर में भी ले सकते हैं। manual और ऑटोमेटिक दोनों ही ट्रांसमिशन मिल जाते हैं, लेकिन W4 में सिर्फ आपको manual ट्रांसमिशन ही देखने को मिलता है। इंजन भी आपको तीन तरह के देखने को मिल जाएंगे, 1.2 लीटर का पेट्रोल, 1.2 लीटर का M stallion T G T I petrol engine और 1.5 लीटर का डीजल। अभी आप देख रहे हैं 1.2 लीटर पेट्रोल को 110 बी एच पी और 200 एन एम का टॉर्क मिलता है। अगर की की बात की जाए तो ऐसी कुछ आपको नॉर्मल सी की मिलेगी, कोई बटन रिमोट की नहीं मिलती है, फ्लिप की रहती है और पीछे आपको महिंद्रा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। जो दूसरी वाली की है वो भी आपको नॉर्मल से ही मिलेगी, आप सेंट्रल लॉकिंग बाहर से लगवा सकते हैं जैसा कि इसमें लगी हुई है। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर में और अंदर देखेंगे आपको क्या कुछ फीचर्स मिलते हैं इसके W4 variant में। तो सेंटर में महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो है। जो इसकी ग्रिल है आपको पूरी ब्लैक में मिलेगी, मतलब यहाँ पे कोई क्रोम एलिमेंट्स या सिल्वर फिश नहीं दी जा रही। ऊपर आपको सिल्वर लाइन जरूर देखने को मिल जाती है। हेडलैम्प्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको हेलोजन में हेडलैम्प्स मिलेंगे, बगल में टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट है, कोई डीआरएल आपको नहीं मिलने वाले। फॉग लैम्प्स जो आप देख रही है इसमें बाद में इंस्टॉल किए गए एज ए एक्सेसरीज। जब सामने बैठ के देखेंगे तो ऐसा कुछ आपको फ्रंट फेस नजर आएगा। जो गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है 180 मिलीमीटर्स का है, आपको ख़राब रास्तों में उतनी ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। एंड ऊपर बोनट की बात की जाए तो काफ़ी कट्स एंड केजेस देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पे आपको डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप मिलता है। अगर रूफ की बात की जाए तो यहाँ पे आपको सनरूफ, रूफ रेस और कोई एंटीना आपको नहीं दिया जा रहा है, बिकॉज यहाँ पे कोई भी म्यूजिक सिस्टम आपको कंपनी की तरफ से नहीं मिलता है। अब आ जाते हैं साइड प्रोफाइल की तरफ। तो साइड से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको लुक्स यहाँ पे नजर आने वाले हैं। बाकी आप जो व्हील्स में व्हील कैप देख रहे हैं ये बाद में यहाँ पे इंस्टॉल किए गए, सिर्फ आपको स्टील रिम ही देखने को मिलेंगे। डायमेंशंस की बात की जाए तो उनतालीस सौ पंचानवे एम एम लेंथ है, अट्ठारह सौ इक्कीस एम एम इसकी विड्थ है और सोलह सौ सत्ताईस एम एम आपको हाइट मिलेगी। यहाँ पे आपको सोलह इंच के स्टील व्हील दिए जा रहे हैं। व्हील कवर्स जो आप देख रहे हैं इसमें बाद में इंस्टॉल किए गए हैं। अगर टायर सेक्शन की बात की जाए तो यहाँ पे आपको दो सौ पाँच पैंसठ आठ सोलह का टायर सेक्शन देखने को मिल जाता है। टॉप में आपको मिलेंगे एलॉयस, यहाँ पे आपको क्लैडिंग वगैरह दी जा रही है। फेंडर पे आपको मिलती है टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट। आउटसाइड मिरर्स की बात की जाए जो आपको मिलते हैं बॉडी कलर्ड, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है, गाड़ी के अंदर बैठ के आराम से आप इनको एडजस्ट कर पाओगे। फोल्ड आपको अपने हाथों से मैनुअली करना पड़ेगा।
एंड यहाँ पे आपको मिलते हैं बॉडी कलर डोर हैंडल्स। इसका जो बी पिलर है आपको मिलता है बॉडी कलर। बाकी ये जो डोर वाइजर वगैरह देख रहे हैं ये बाद में सब इसमें इंस्टॉल किया गया है। गाड़ी के व्हील बेस की बात की जाए तो 2600 mm का है, स्पेस आपको ठीक ठाक मिलता है इस गाड़ी के अंदर। ऑल फोर डिस्क ब्रेक आपको दी जाती है XUV300 के अंदर, तो मतलब चारों पहिए में आपको डिस्क ब्रेक मिलेगी, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अगर इसके फ्रंट डैशबोर्ड का व्यू दिखाऊं तो ऐसा कुछ आपको मिलने वाला है डुअल टोन कलर में। यहाँ पे कोई म्यूजिक सिस्टम आपको नहीं दिया जाता, आप इसमें बाद में इंस्टॉल करवा सकते हैं। बाकी ऊपर देख लीजिए यहाँ पे सनरूफ भी आ चुकी है बेस वेरिएंट के अंदर। एंड यहाँ से डलवाएंगे आप पेट्रोल और डीजल। अगर कैपेसिटी की बात करें तो 42 लीटर की आपको कैपेसिटी देखने को मिल जाती है XUV300 के अंदर। एंड रियर प्रोफाइल की बात की जाए तो ऐसे कुछ आपको यहाँ पे लुक्स मिलने वाले हैं, पीछे से भी देखने में काफ़ी बेहतर लगती है। एंड एक एक चीज़ के बारे में बात करेंगे क्या कुछ मिलता है आपको W4 variant के अंदर। तो ऊपर देख लीजिए, मैं आपको दिखा चुका हूँ रूफ रेल्स। बाकी जो स्पॉइलर देख रहे हैं ये बाद में इंस्टॉल किया गया है, हाईमोट शॉप लैम्प इसके अंदर है। यहाँ पे भी आपको हाईमोट शॉप लैम्प मिल जाएगा, कोई डिफॉगर वाइपर नहीं मिलने वाला है। एंड यहाँ पे महिंद्रा की ब्रांडिंग है, कोई कैमरा आपको जाहिर सी बात है नहीं मिलने वाला है। यहाँ पे टेल लैम्प्स की बात की जाए तो ऐसे कुछ आपको मिलते हैं एलईडी में, टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट, रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट, सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। इधर देखेंगे तो यहाँ पे आपको XUV300 की बैजिंग दी जा रही है। नीचे बम्पर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर्स की प्लेसमेंट, यहाँ पे आपको दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। नीचे का पूरा सस्पेंशन सेटअप, एग्जॉस्ट टाइप पाइप देख लीजिए। अब चलिए इसका बूट ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं इसका बूट स्पेस। तो यहाँ पे मिलेगा मैग्नेटिक बटन, जिसको प्रेस करके आप अपने बूट को एक्सेस कर सकते हैं। अगर स्पेस की बात की जाए तो यहाँ पे आपको मिलता है 259 लीटर का बूट स्पेस। सेगमेंट के हिसाब से थोड़ा सा कम है। एंड यहाँ पे कोई पार्सल ट्रे आपको नहीं दी जा रही है, आप इसमें बाद में लगवा सकते हैं अगर आपको लगवाना है तो। नीचे की बात करें तो यहाँ पे मिलता है आपको स्पेयर व्हील, यहाँ पे आपको टूल किट वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाएगी। पार्सल ट्रे के लिए आपको स्पेस यहाँ पे दिया जा रहा है और इन लीवर के थ्रू आप अपनी सीट को फोल्ड कर पाएंगे। फैब्रिक की सीट्स रहती हैं, अभी इसमें लगे हुए हैं सीट कवर। एंड अब चलिए बूट को करते हैं बंद और चलते हैं इसकी रियर सीट्स की तरफ। Rear seating comfort, leg room, headroom पूरा बैठ के अच्छे से चेक करते हैं। तो ये इसके बॉडी कलर डोर हैंडल्स। अगर डोर ट्रिम की बात करें तो ऐसा कुछ आपको मिलता है डुअल टोन कलर में। एंड ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा डोर ओपनर, स्पीकर के लिए आपको जगह दी जा रही है, पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं। यहाँ पे देख लीजिए ऐसे कुछ फिनिश, नीचे बॉटल होल्डर और कुछ स्पेस। रियर कैबिन में इतना कुछ आपको लेग रूम, हेडरूम मिलता है। पीछे आपको मिलेंगे दो दो हेडरेस्ट जो कि फिक्स रहेंगे, आपको एडजस्टेबल नहीं मिलते हैं। अब चलिए अंदर बैठ के देखते हैं कितना क्या स्पेस मिलेगा। तो आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर ली है। नी रूम देख लीजिए और लेग रूम भी आपको काफ़ी ठीक ठाक देखने को मिल जाएगा। और अंडर थाई सपोर्ट थोड़ा सा बेटर किया जा सकता था। अगर सेंटर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको कोई रियर एसी वेंट्स नहीं मिलने वाले। बाकी ये जो आर्मरेस्ट देख रहे हैं ये भी इसमें इंस्टॉल किया गया बाद में। ऊपर आपको मिलते हैं यहाँ पे ग्रैब हैंडल, कोट हुक, दो दो हेडरेस्ट जो कि फिक्स्ड रहेंगे। एंड ऊपर आपको यहाँ पे रीडिंग लाइट मिलती है जो कि हेलोजन में है। यहाँ पे मिलेगी आपको सनरूफ।
फ्रंट डैशबोर्ड की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिलता है डुअल टोन कलर में। एंड अभी आप देख रहे हैं इसके manual transmission को, डब्ल्यू फोर सिर्फ manual transmission के साथ आता है, बाकी इसको आप डीजल में ले सकते हैं, ये आपके पास चॉइस है। अब चलते हैं फ्रंट ड्राइवर सीट पे, तो ये रहे इसके बॉडी कलर डोर हैंडल्स। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिलेगा डुअल टोन कलर में। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको डोर ओपनर, स्पीकर के लिए जगह है, यहाँ पे आपको पाउंडर के कंट्रोल्स, लॉक अनलॉक के बटन, यहाँ पे आपको ओ आर के कंट्रोल्स, नीचे आपको दो दो बॉटल होल्डर, यहाँ पे कुछ स्पेस। फ्रंट कैबिन की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिलेगा स्पेस। आगे वाले जो हेडरेस्ट हैं उनको भी आप एडजस्ट कर पाओगे। ये इसका front dashboard dual tone colour में। यहाँ पे आपको मिलती हैं फैब्रिक की सीट्स एंड अभी इसमें लगे हुए सीट कवर, आप भी इसमें लगवा सकते हैं। यहाँ पे कोई हाइट एडजस्टमेंट नहीं है, यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं। नीचे आपको fuel cap opener, manual A B C pedals, यहाँ से आप अपना बोनट खोल सकते हैं। ऊपर की बात की जाए तो idle start and stop button, बगल में आपको हेडलाइट लेवलर, ये रहे इसके एसी के वेंट्स। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के सारे फीचर्स कवर करते हैं। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पे बैठने के बाद ऐसा कुछ दिखेगा फ्रंट डैशबोर्ड। चलिए गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं और आपको दिखाते हैं इसका क्लस्टर। तो यहाँ पे ऐसी कुछ आपको मिलती है फ्लिप की, जिसको हम लगाएंगे यहाँ पे साइड में। इग्निशन ऑन करते ही क्लस्टर की बात करें तो ऐसा कुछ आपको एनालॉग देखने को मिल जाता है। कलर थीम भी थोड़ी सी अच्छी लग रही है। लेफ्ट साइड आपको मिलेगा आरपीएम मीटर, राइट साइड आपको मिलता है स्पीडोमीटर, जिसके अंदर आपको 220 तक की टॉप स्पीड मिल जाएगी। बीच में आपको एमआईडी, जिसके अंदर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन और टीपीएमएस भी आता है इस वाले वेरिएंट के अंदर। सारी चेक लाइट्स दी गई हैं। बाकी इसकी जो एमआईडी है आप सेंटर कंसोल में दिए गए बटन से कंट्रोल कर पाओगे। यहाँ पे आपको साइड में बटन मिलता है, यहाँ से आप trip A, trip B, mileage, range, TPMS की इन्फॉर्मेशन सब कुछ आप यहीं से देख सकते हैं। एंड उसी के बगल में आपको स्टीयरिंग मोड का बटन मिलता है, यहाँ से आप स्पोर्ट्स, नॉर्मल और कंफर्ट तीन तरह के आपको मोड मिलते हैं इसके स्टीयरिंग में। ये तो गई क्लस्टर के बाद। अब बात करते हैं इसकी स्टीयरिंग की। तो यहाँ पे सेंटर में देख लीजिए आपको महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो मिलता है। यहाँ पे वाइपर के कंट्रोल्स हैं, इधर आपको हेडलैम्प के सारे कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे। सेंटर कंसोल की बात की जाए तो यहाँ पे साइड में आपको एसी के वेंट्स, यहाँ पे आपको पूरा ये ब्लैंक दिया गया, आप इसमें बाद में म्यूजिक सिस्टम लगवा सकते हैं। यहाँ पे हैजार्ड का स्विच है, यहाँ पे आपको एमआईडी के बटन, स्टीयरिंग मोड के बटन, ये manual एसी के कंट्रोल्स। नीचे की बात की जाए तो बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, यहाँ पे आपको कुछ स्पेस और ये इसका six speed manual transmission. And उसी के बगल में देखेंगे तो manual hand brake है, यहाँ पे दो कप होल्डर, ये इसका आर्मरेस्ट, इसमें आर्मरेस्ट नहीं आता, ये बाद में इसमें लगाया गया, इंस्टॉल किया गया, मतलब as accessories. And glove box की बात की जाए तो इसमें भी आपको अच्छा खासा स्पेस देखने को मिल जाता है, काफ़ी डीप है ये। ऊपर भी देखेंगे यहाँ पे आपको स्पेस दिया जा रहा है। तो ये था पूरा फ्रंट एंड डैशबोर्ड। यहाँ पे manual day night I R V M, इधर आपको सनवाइजर में कोई मिरर नहीं मिलता है। अगर सेंटर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको लाइट के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको मिलता है सन ग्लास होल्डर। को ड्राइवर साइड की बात की जाए तो यहाँ पे आपको जरूर मिरर मिलेगा कवर प्लस लाइट के साथ में। और सनरूफ का बटन आपको दिया गया यहाँ पे, यहाँ पे आपको मिलती है इलेक्ट्रिक सनरूफ।
चलिए इसको क्लोज कर देते हैं। विजिबिलिटी की बात की जाए तो वो भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलेगी। बम्पर टू बम्पर आप इसको ड्राइव कर पाओगे ट्रैफिक में। ये तो हो गई पूरे इंटीरियर की बात। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की। तो इसमें आपको A B S with E B D, child safety locks, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor और यहाँ पे आपको दिए जा रहे हैं दो एयरबैग्स। टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको मिलेंगे सिक्स एयरबैग। प्राइसिंग की बात करते हैं तो डब्ल्यू फोर वेरिएंट है, पेट्रोल में परचेस करेंगे तो आठ लाख छियासठ हज़ार एक्स शोरूम और लगभग नौ लाख पचहत्तर हज़ार रुपये की आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। डीजल में लेंगे तो दस लाख इक्कीस हज़ार एक्स शोरूम और लगभग ग्यारह लाख पचहत्तर हज़ार रुपये की आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। अगर आप टर्बो में लेंगे तो नौ लाख तीस हज़ार एक्स शोरूम और लगभग साढ़े दस लाख रुपये की आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। तो ये थी Mahindra X U V three W अपने सेगमेंट की sub compact S V. कैसे लगी आपको नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपका भी बजट है आठ से नौ लाख दस लाख के बीच में तो आप जा सकते हैं इस X U V three W की तरफ। तो ये थी X U V three W, कैसे लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक देगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।